एक समय था जब एक भरे पूरे परिवार का महीने का खर्च दस रुपए हुआ करता था। फिर एक समय आया जब एक भरे पूरे आम परिवार का महीने का घर खर्च सौ रुपए हुआ करता था। और फिर एक समय आया जब एक भरे पूरे आम परिवार का महीने का घर खर्च एक हजार रुपए हुआ करता था। मैंने वो समय भी देखा है जब हमारे परिवार का महीने का घर खर्च दस हजार रुपए हुआ करता था। आज कोई भी एक आम परिवार एक लाख रुपया की अर्निंग पर मंथ कर लेता है। वो समय दूर नहीं है जब एक भरे पूरे आम परिवार को महीने का घर खर्च चलाने के लिए दस लाख रुपया महीना चाहिए होगा। और वो समय भी बहुत कोई दूर नहीं है जब महीने का घर खर्च चलाने के लिए एक करोड़ रुपया महीना चाहिए होगा। डरिए मत, मैं आपको डराने के लिए कुछ ऐसा नहीं कहना चाहता हूं, लेकिन ये रियलिटी है। आपको समय के अनुसार तैयार रहना होगा। एक समय था जब हम समय देखने के लिए घड़ी का इस्तेमाल किया करते थे, पर आज की डेट में अगर हमें समय देखना है तो हम मोबाइल फोन निकालते हैं और उस पर समय देख लेते हैं। एक समय था जब हमें कैलकुलेशन करने के लिए कैलकुलेटर की जरूरत हुआ करती थी, पर आज की डेट में हम मोबाइल फोन निकालते हैं और कुछ भी कैलकुलेट कर लेते हैं। एक समय था जब घर पर लाइट जाती थी तो हम टॉर्च ढूंढा करते थे, पर आज की डेट में जब अगर घर पर लाइट जाती है तो हम मोबाइल फोन ढूंढते हैं, क्योंकि टॉर्च का काम अब मोबाइल फोन कर देता है। एक समय था, मुझे बहुत अच्छे से याद है कि अगर हमें कहीं बाहर घूमने जाना होता था तो हम कैमरा ढूंढा करते थे, कैमरे में रील डलवाया करते थे और वापस आने के बाद वो कैमरे की रील को दिया करते थे उसकी धुलाई के लिए, और फिर फोटो हमें मिला करती थी और हमारे आपके सबके घरों में नेगेटिव्स आज भी रखे होंगे। पर आज की डेट में हमें कैमरे की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि आज हमारे हाथ में मोबाइल फोन है। तो फ्रेंड्स, कहने का मतलब है अपग्रेड योरसेल्फ। समय के साथ साथ हमें अपने आप को अपग्रेड करना पड़ेगा। एक समय था, मुझे बहुत अच्छे से याद है, जहां पर insurance एजेंट वही अच्छा माना जाता था जिसका जितना भारी बैग होता था। यानी कहने का मतलब आपने जो जिस पर्पस से फॉर्म मांगा और वो फॉर्म उस insurance एजेंट के बैग में से निकल आया, दैट मीन्स कि वो उतना अच्छा insurance एजेंट है। पर आज की डेट में अगर मैं बात करूं तो किसी बैग की कोई जरूरत नहीं है। आपका मोबाइल फोन ही आपका बैग है, आपका मोबाइल फोन ही आपका ऑफिस है, आपका मोबाइल फोन ही आपका हेड ऑफिस है।
तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम दीपक जैन है और मैं हूं फाउंडर Infinity Gains LLP. तो फ्रेंड्स, हमारा आज का ये टॉपिक है कि अगर आपको ऐसा लगता है ये कहते हुए कि मैं एक insurance एजेंट हूं और आपको कुछ शर्म महसूस होती है, तो मैं आज आपको कुछ बातें बताने वाला हूं। फ्रेंड्स, इंडिया में अगर बात करूं तो 50 लाख insurance एजेंट है। उस 50 लाख में से 25 lakh insurance agent life insurance industry से बिलोंग करते हैं, जिसमें से तकरीबन 13 लाख insurance एजेंट सिर्फ और सिर्फ LIC से जुड़े हुए हैं। जब भी अगर आप ये कहते हैं कि मैं एक insurance एजेंट हूं और आपको अगर ये बोलते हुए शर्म आती है, तो मुझे ऐसा लगता है कि आपको ये शर्म सबसे पहले छोड़ देनी चाहिए। हाँ, मैं ये बात एग्री करता हूं और ये पूरी तरीके से मानता भी हूं कि 50 लाख insurance एजेंट्स में से 95% ने कभी ये प्लान नहीं किया था कि वो insurance इंडस्ट्री में आने वाले हैं और काम करने वाले हैं। मैं अगर आपको अपनी भी बताऊं, मैं दिल्ली में आ, मेरा जन्म हुआ और दिल्ली में जन्म होने के बाद मैं अगर आपसे बात करूं तो दिल्ली में मेरा जन्म हुआ और दिल्ली में जन्म होने के बाद मैंने भी कभी ऐसा नहीं सोचा था कि मैं भी insurance इंडस्ट्री में काम करने वाला हूं। बट मैंने भी 1997 में एक LIC एडवाइजर की तरह करियर की शुरुआत की और 2020 तक आते आते HDFC ERGO general insurance company के साथ एसोसिएट वाइस प्रेसिडेंट की तरह काम करने का मौका मिला। फ्रेंड्स, मैं ये बात से पूरी तरीके से एग्री हूं कि insurance इंडस्ट्री में वही आता है जिसके पास या तो फंड्स नहीं होते बाकी दूसरे काम करने के लिए, या फिर वो हर जगह से सताया हुआ होता है। लेकिन मैं आपको ये बात श्योर अश्योरिटी से कह सकता हूं, अश्योरेंस से आपको ये कह सकता हूं कि आपको ऊपर वाले ने सेलेक्ट किया है insurance इंडस्ट्री में आने के लिए। ऐसे हालात क्रिएट हुए हैं कि आप insurance इंडस्ट्री में आओ, क्योंकि आप insurance इंडस्ट्री में हो, that means कि आप समाज के लिए कुछ बहुत अच्छा कर पा रहे हो। आप इमेजिन करके देखो कि आप insurance इंडस्ट्री में एक नोबल प्रोफेशन के अंदर हो। वो कैसे, मैं बताता हूं आपको। सपोज करिए आपने किसी एक परिवार में टर्म प्लान दिया, 1 करोड़ का, 2 करोड़ का, 3 करोड़ का, और आप मान के चलिए हस्बैंड वाइफ और 2 बच्चों में से जो मेन अर्निंग मेंबर थे हस्बैंड, वो अगर नहीं रहे किसी भी वजह से, और आप वहां पर गए वाइफ और बच्चों से मिलने उनकी उठावनी के समय या उनकी रस्म पकड़ी के समय, और वहां पर जाकर अगर आप इमेजिन कीजिए कि वो वाइफ और बच्चों के हाथ में अगर आप 1 करोड़ या 2 करोड़ का चेक देते हो, तो आप बिलीव करो मेरी बात को कि वो वाइफ और बच्चे आप लोगों के पैर छू लेंगे, आप उनके लिए भगवान तुल्य होंगे वो समय पर, क्योंकि जो पर्सन चले गए उसकी तो कोई कमी पूरी नहीं कर सकता, लेकिन ये बात पक्की है कि उनके आने वाले जीवन में उन्हें कभी किसी के सामने हाथ फैलाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो आप एक नोबल प्रोफेशन में हैं। इसी प्रकार अगर मैं बात करूँ, मान के चलिए मेन अर्निंग मेंबर अगर हॉस्पिटल में है और वो आईसीयू में एडमिट है, वहीं डॉक्टर ने अगर उनको ये बोल दिया आठ से दस लाख रुपए का खर्चा है, तो एक आम परिवार के लिए आठ से दस लाख रुपया इकट्ठा करना, हॉस्पिटल में पे करना कोई बहुत आसान बात नहीं है। ऐसे में अगर आप वहाँ पर पहुँचते हैं और आपने अगर वहाँ पर healthinsurance पॉलिसी दी हुई है, तो मेरा आपको ये अश्योरेंस है कि जब आप हॉस्पिटल्स के सारे बिल पे करा देंगे healthinsurance पॉलिसी के थ्रू, तो वो जो वाइफ और बच्चे हैं वो सीरियसली में आपके पैरों को हाथ लगा देने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, आप अपने आप में ये प्राउड फील कीजिए कि ऊपर वाले ने मुझे सेलेक्ट किया है कि मैं insurance इंडस्ट्री में काम कर पाऊं, एक insurance प्रोफेशनल की तरह काम कर पाऊं। दूसरी, मैं आपसे बात करने वाला हूं अर्निंग्स को लेकर, और अर्निंग्स को लेकर मैं आपको इतना अश्योरेंस दे देता हूं क्योंकि मैं तो 1997 से लेकर और आज भी मैं पैन इंडिया लेवल पर मैंने घूमा, विजिट किया और कोने-कोने के insurance एडवाइजर से मेरी मुलाकात हुई, मीटिंग हुई। जब भी ऐसे ऐसे insurance Advisor's आज की डेट में इंडिया में हैं, जब वो अपनी रिटर्न फाइल करने के लिए किसी सीए के पास जाते हैं और सीए उनकी रिटर्न फाइल कर रहे होते हैं, और जब वो ये देखते हैं कि उनकी क्या अर्निंग है, क्या उनकी इनकम है, तो सीए हैरानी से उनकी उन insurance एडवाइजर की शक्ल देखते हैं और ये पूछते हैं, सर आप ऐसा काम क्या करते हो? सो फ्रेंड्स, वो जो insurance प्रोफेशनल है वो सिर्फ ट्वेल्थ पास होते हैं, पर सीए उनकी ये शक्ल देख रहा होता है कि आपकी अर्निंग किस प्रकार से इतनी ज्यादा है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आप नोबेल प्रोफेशन के अंदर है, आपको अपने आप के ऊपर प्राउड करना होगा कि ऊपर वाले ने आपको सेलेक्ट किया है कि आप insurance सेक्टर में काम कर पाएं, लोगों को उनके परिवार के लिए कुछ अच्छा कर पाएं। दूसरी, अर्निंग्स को लेकर मैंने बात की तो ह्यूज अर्निंग है, ह्यूज अर्निंग है, आप अपने लिए एक अच्छी इनकम क्रिएट कर सकते हो, आप अपने लिए pension इनकम क्रिएट कर सकते हो, आप अपनी आने वाली जनरेशंस के लिए लीगेसी क्रिएट कर सकते हो। तीसरा, मैं आपसे बात करूँगा, अगर आपको ये कहते हुए शर्म आती है कि मैं एक insurance एजेंट हूं तो ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप बिल्कुल मत बोलिए कि मैं एक insurance एजेंट हूं। कोई अगर आपसे ये पूछे कि आप काम क्या करते हैं, तो आप सिंपल सा ये बोलिए कि जी ये मेरा नाम है और मैं फाइनेंशियल सर्विसेज में डील करता हूं। और फाइनेंशियल फाइनेंशियल सर्विसेज इतनी वास्ट सब्जेक्ट है, इतनी डिग्रीज इसको आ, करने के लिए चाहिए होती हैं कि आज की डेट में एक फाइनेंशियल एडवाइजर के जो क्लाइंट हैं वो डॉक्टर भी हो सकते हैं, वो सीए भी हो सकते हैं, वो लॉयर भी हो सकते हैं, वो एक इंजीनियर भी हो सकते हैं, एक बड़े-बड़े जो बड़े बिजनेसमैन हैं वो भी हो सकते हैं, जो बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट हैं वो भी हो सकते हैं। तो आप एक फाइनेंशियल एडवाइजर हैं। तो आज से आप अपने आप को एक insurance एजेंट ना बोलकर एक फाइनेंशियल एडवाइजर बोलना स्टार्ट कीजिए। मुझे ऐसा लगता है कि आपकी आने वाली जिंदगी में बहुत परिवर्तन बहुत जल्दी होना स्टार्ट हो जाएगा। So friends, I am sure आज का पूरा डिस्कशन आप लोगों को पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो प्लीज आप चैनल uh, को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, लाइक जरूर कीजिएगा और अपने नॉन insurance प्रोफेशनल्स के साथ यानी फाइनेंशियल एडवाइजर्स के साथ इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। लास्ट में तीन इंपॉर्टेंट बातें आप लोगों को बताना चाहता हूं। पहला इनिशिएटिव, हम लोग ने एक व्हाट्सएप ग्रुप क्रिएट किया है जो कि हम हर साल करते हैं। ये साल भी हमने किया है, 1 अप्रैल 2024 से लेकर 31 मार्च 2025 तक के लिए ये व्हाट्सएप ग्रुप रहने वाला है। आप भी अगर इस व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करना चाहते हैं तो वन नाइन्टी नाइन रुपीज का मात्र फीस है और ये व्हाट्सएप ग्रुप के ऊपर आपको हर तरीके के insurance, mutual funds, loans, financial services, IPO से रिलेटेड सारे अपडेट्स आपको वहां पर उस व्हाट्सएप ग्रुप पर मिलेंगे। हमारा इस व्हाट्सएप ग्रुप से अर्न करने का, कमाने का कोई पर्पस नहीं है। सिर्फ हम ये चाहते हैं कि जो बहुत सीरियस लोग हैं वही इस ग्रुप में आए और इस ग्रुप को ज्वाइन करें। ग्रुप को ज्वाइन करना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन पर लिखे हुए नंबर पर आप मुझसे या मेरी टीम से कांटेक्ट कर सकते हैं। दूसरा इनिशिएटिव है हमारा टेलीग्राम ग्रुप है। टेलीग्राम ग्रुप आप फ्री ऑफ कॉस्ट ज्वाइन कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन के ऊपर उसका लिंक है, वहां पर भी आपको फाइनेंस से रिलेटेड सारे अपडेट्स जो है वो आपको वहां पर मिलेंगे। तीसरा इनिशिएटिव है, एवरी संडे 11 बजे मैं यूट्यूब लाइव पर आता हूं और फाइनेंस से रिलेटेड, insurance इंडस्ट्री से रिलेटेड, म्यूचुअल फंड से रिलेटेड, लोन सेक्टर से रिलेटेड जो भी अब तक अपडेट चल रहा होता है वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूं। तो फ्रेंड्स, एक्सपेक्ट करता हूं कि आप हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर, जहां पर हम मैंने ऑलरेडी 280 से ज्यादा वीडियो अपलोड किए हुए हैं, आ, आ, मेरा आपको ये अश्योरेंस है अगर आपने डेली एक वीडियो भी देखना स्टार्ट कर दिया तो आप एक insurance एजेंट से एक फाइनेंशियल सर्विस प्रोवाइडर बिल्कुल बन जाएंगे। सो फ्रेंड्स, एक्सपेक्ट करता हूं आप लोगों का दिन शुभ होगा, मंगलमय होगा। Thank you, thank you so much.